राजस्थान में सभी 25 loksabha सीटों पर चुनाव खत्म हो चुका है। दूसरे चरण में 13 loksabha सीटों पर मतदान के साथ ही राजस्थान में चुनाव संपन्न हो चुका है। वहीं अब राजनीतिक पार्टियां और प्रत्याशी जनता के फैसले का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि loksabha चुनाव 2024 के नतीजे 4 जून को आने वाले हैं, यानी अभी एक महीने से भी ज्यादा वक्त है। वहीं राजस्थान में loksabha चुनाव संपन्न होने के बाद सबसे चर्चित SattaBazar यानी कि Phalodi SattaBazar काफी एक्टिव हो गया है। Phalodi SattaBazar में चुनाव को लेकर काफी कुछ चलता रहता है, जिसमें अलग-अलग सीटों के लिए सट्टे लगाए जाते हैं। वहीं इस बार के चुनाव में बाड़मेर-जैसलमेर loksabha सीट प्रदेश ही नहीं बल्कि देश की सबसे हॉट सीट मानी जा रही है। वहीं Phalodi SattaBazar में भी इसे लेकर काफी चर्चा है। Phalodi SattaBazar में बाड़मेर-जैसलमेर loksabha सीट के लिए मतदान के बाद फिर एक बार भाव खोले गए हैं। हालांकि इससे पहले जो भाव थे उसमें सभी उम्मीदवार के भाव काफी करीब करीब बराबर थे। मतदान से पहले सीट पर 90 पैसे का भाव था। हालांकि मतदान नजदीक आते आते भाव में काफी बदलाव दर्ज किया गया था। बाड़मेर-जैसलमेर loksabha सीट पर माना जा रहा है कि BJP के उम्मीदवार कैलाश चौधरी रेस में बाहर चल रहे हैं। वहीं नए भाव के मुताबिक Congress के Ummeda Ram और निर्दलीय ravindrasinghbhati के बीच टक्कर बताई जा रही है। हालांकि Phalodi SattaBazar में आंकड़े चौंकाने वाले हैं। यहां Congress के उम्मीदवार Ummeda Ram Beniwal का भाव 90 पैसा है, तो वहीं निर्दलीय प्रत्याशी ravindrasinghbhati का भाव एक पॉइंट पच्चीस रुपए बताया जा रहा है। वहीं भाजपा के कैलाश चौधरी का भाव 3 रुपए है, यानी यहां Congress का पलड़ा भारी नजर आने लगा है। Phalodi SattaBazar के आंकड़ों के मुताबिक रविंद्र भाटी इस वक्त उम्मेदा राम से करीब 35 पैसे पीछे चल रहे हैं। ऐसे में ravindrasinghbhati को झटका लग सकता है। हालांकि चुनाव में जनता ने अपने फैसले ईवीएम मशीन में कैद कर दिए हैं, जिसका फैसला 4 जून को जारी किया जाएगा। ऐसी ही तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए the nagari news. मैं शेख जोया।